देशपर में हर गर्जंडा अभयान को लेका तयारिया जोरो शोरो पर हैं, तमाम सरकारी बिभाग के साती राजनेतिक समू हो, यह समासेवी यह फिर व्यवसायद समू. सबी हर गड़ जंडा अभ्यान की तैयारियों में जूटे हुए हैं तो वही रक्षबंदन को लेकर बेहनों के भाई की कलाई पर सजनी वाली राख्यों उनके घर तक समय से पहुंच सके इसको लेकर डांग विभागने कमर कसली है आज मौरंगी छुटी होने के बाब दूद डांग विभाग के अधिकारी वा करमचारी अपनी डूटी को अंजाम देते नजर आ रहे हैं यहां डूटी कर रहे हैं डांग घर में आई हुई पार्सल को उनके घर तुकान तक पहुंचा रहे हैं तो वही हर घर तिरंगा को ले पोस्ट ओफिस पोस्ट ओफिस आये हैं हम यही अमरित महुत सब के लिए जंडा लेने के लिए प्रदान मंतरी मोदी जी द्वारा जो बताया गया है कि आपको हर घर जंडा लगाना है तिरंगा फैराना है तो उसी के उपलक्ष में हम लोग जंडा खरीदने के लिए आये ह हमने दो बहुत ज्यादा एक्साइटेड है बहुत अच्छी प्रप्रेशन चल रही है घर पे जंडा लगाने की और भी चीज़े तयार कर रहे हैं हम लोग हाँ हां जी बहुत ज्यादा जागुर्पता है इस चीज़ के प्रतिजब से प्रधान मंतरी मोधी जी दुए द्वारा ही सब चलाया गया है कि लोग के मन में जो है देश भक्ती जागुरों को रहे हैं जागुर्पता बढ़ रही है इस चीज को लेकर के कि आपको अपनी देशबक्ति दिखानी है तो इन सब चीजों को लेकर ही बहुत जादा आगे बढ़ रहा है मारा देश स्पीट पोष्ट गैश्ट्री में प्रियसाधन डाक में राकी बुख होती है उसको हम इस्पेशल राकी बैग बनाकर गंतव इस्थानों को भेशते हैं और इस बार पूर्व की भाती छुट्टे के दिनों में भी हमने राकियां समय से पहुंचे आज महरुरम का पर्व होते हुए भी डाग घर खोले हुए हैं हमारे पोष्ट में राकियां लेकर बीट में गए हुए हैं ताकि बेहनों की राकियां समय से पहुंचकर वो अपने भाईयों की कलाई पर बांग सके हैं कि इसके लिए हमारा डाग विभाग आजादी का मुझा पूरे मन्योग से मना रहा है और इसके लिए हमने पूर में रैली निकाली है और जंडों की हम विक्री हर डाग घर के माध्यम से कर रहे हैं और जंडों की डिलीवरी हम यदि पब्लिक हमको इपोस्ट आफिस के माध्यम से अपना आडर कर रहे हैं उसको भी हम पोस्ट में के माध्यम से उसके डोर स्टोप पर बिना किसी अत्रिक चार्ज के जंडे का वित्रन हम लोग कर रहे हैं